आज जो है सूर्य ग्रहण लगने वाला है और सूर्य ग्रहण के बुरे प्रभाव से एक प्रेग्नेंट लेडी अपने बच्चे को कैसे बचा सकती है, क्योंकि सभी जितनी भी प्रेग्नेंट लेडी होती हैं सभी की प्रेगनेंसी के दौरान ग्रहण का समय आता ही है। क्योंकि कंसिडर कीजिए एक साल में बारह महीने होते हैं, नाइन मंथ की आपकी प्रेगनेंसी होती है। इस दौरान दो या तीन ग्रहण सभी को सामना करना पड़ता है इस बुरे प्रभाव से और अपने बच्चे को बचाना होता है। गाइस, इस वीडियो में मैं बात करूंगी कि भारत में ग्रहण की क्या स्थिति होगी, खगोल शास्त्र ग्रहण से रिलेटेड किन मान्यताओं को बताता है, अगर ज्योतिष शास्त्र की बात करें उनका क्या कहना होता है, कैसे एक प्रेग्नेंट लेडी को अपनी रक्षा करनी चाहिए और अपने बच्चे की करनी चाहिए, इस बारे में इस वीडियो में बात की जाएगी। ग्रहण के टाइमिंग, डेट, सारे डाउट क्लियर किए जाएंगे। ग्रहण को लेकर जो भी डर है आपके मन में, उन सारे पॉइंट के ऊपर भी मैं इस वीडियो में चर्चा करूंगी। एक प्रेग्नेंट लेडी को कौन-कौन से काम करने हैं और कौन-कौन से काम जो है वो ग्रहण के दौरान बिल्कुल नहीं करने हैं, इन सारी चीज़ों के ऊपर चर्चा किया जाएगा। तो चलिए गाइस, इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपके साथ श्वेता और आप देख रहे हैं Prime Mom चैनल। पहली बार अगर आए हैं चैनल पे, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करा, वीडियो को लाइक कीजिएगा। यहाँ अगर हम मानते हैं ज्योतिष शास्त्र की, वो ग्रहण को साफ-साफ बोलते हैं कि सूर्य ग्रहण हो या चंद्र ग्रहण हो, दोनों ही एक अशुभ समय होता है। खगोल शास्त्र इसे मानता है कि जब भी सूर्य को चंद्रमा पूरी तरीके से ढक लेता है, जिस कारण क्या होता है, सूर्य का प्रकाश पृथ्वी तक नहीं पहुंचता है, यही सूर्य ग्रहण होता है। अब अगर हम बात करें इंडियन ट्रेडिशन की, तो महिलाएं बहुत ज़्यादा ग्रहण को लेकर डरती हैं जब भी उनकी प्रेगनेंसी चल रही होती है, तो डरना नहीं है। अब यहाँ आप जानिए किन नियमों का पालन करना है। सबसे पहले ग्रहण स्टार्ट होने से पहले आप नहा धोआ लीजिए, एक कमरे को सब जगह से क्लोज कर लीजिए, उसमें रहिए, अपनी लंबाई का धागा कट कर लीजिए, उजला लाल सफ़ेद जो मन में आए वो खुद उजला लाल सफ़ेद कलर का ड्रेस भी पहन लीजिए, गाउन साड़ी आप जो भी पसंद करती है, जिसमें आप कंफर्टेबल खुद को महसूस करती हैं वो कपड़े आप पहन लीजिए। और आपको क्या करना है, भगवान का नाम लेना है, अपने हाथों में नारियल रखना है। साथ ही साथ आपको क्या करना है कि वॉशरूम जाना चाहती हैं जा सकती हैं, खाना पीना आप जो चाहती हैं सब कुछ खाइए, सभी चीज़ों में तुलसी के पत्ते को डाल लीजिए और कोशिश कीजिए कि आपसे कोई भी सब्जी वगैरह फ्रूट वगैरह ये सब बिल्कुल नहीं काटिए। देखिएगा ये जो सूर्य ग्रहण है 30 अप्रैल का, ये एक आंशिक सूर्य ग्रहण है, जिस कारण सूतक नहीं लगेगा। और जब भी सूतक नहीं लगता है तो आपको ज़्यादा घबराने और ज़्यादा डरने की ज़रूरत नहीं होती है। अब जब ग्रहण समाप्त होगा, अगर आप चाहें ग्रहण के दौरान सो भी सकती हैं, क्वेश्चन आ रहा था सोने के ऊपर, हाथों को पैरों को लेफ्ट करवट में करके आप सोइए, सीधा करके सोइए।
अब अगर हम बात करें ग्रहण समाप्त होने के बाद नहा धोआ लीजिए, आप जिस भगवान में भरोसा करती है उनकी पूजा आप कर लीजिए, धागे को बहते पानी में डाल दीजिए या गमले की मिट्टी में दबाइए। और आपको क्या करना है, नारियल को सभी को दीजिए प्रसाद के रूप में, घर में जितने भी लोग हैं सभी खाएंगे, आप नहीं खाएंगे। और ग्रहण समाप्त होने के बाद कुछ भी दान दीजिए किसी गरीब को, जो चीज़ भी देना चाहेंगे। अगर आप ग्यारह रुपये देना चाहती हैं, अगर आप चावल देना चाहती हैं, अगर आप कुछ कपड़े देना चाहती हैं, जो भी देना चाहती हैं आप दान कीजिए, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन हाँ, कोशिश कीजिए कि आप कुछ ना कुछ जो है वो दान करें। I think guys, इस वीडियो के अंदर मैंने आपके डाउट को क्लियर किया। जाने से पहले मैं ग्रहण का समय बताना चाहूँगी, जो होगा आपको 30 अप्रैल रात को बारह बज के पंद्रह मिनट से सूर्य ग्रहण स्टार्ट होगा, जो कि सुबह चार बज के सात मिनट तक 1 मई तक रहेगा। गाइज I think इस वीडियो के अंदर डाउट आपका क्लियर हुआ, डेट टाइमिंग क्लियर हुआ। सूर्य ग्रहण आंशिक सूर्य ग्रहण है जिसके कारण सूतक नहीं लगेगा। चलिए गाइज, मिलती हूँ कल की वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.